हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने I Q three Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो ऑटो टच करने लगता है तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है, इस पावर बटन को आपको ना उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है हैंग करता है, ऑटो टच करता है, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, ऐसे बहुत सारी समस्याएं जो है ना वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को आपको अपडेट रीसेट करना है, ठीक है। रीसेट कैसे करेंगे सभी ऐप्स को, देखिए आपको है ना किसी भी ऐप को उंगली से दबा के रखना है तो एक पेज ओपन होगा छोटा सा, ठीक है। इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल में आई बटन बना होगा, इसे टैप करना है तो आपका ना ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको ये स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ये दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है तो नीचे की साइड ये कैच के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है तो आपका ये डिलीट ऐप डेटा का पेज आएगा, इसमें आपको डिलीट पे टैप करना है तो आपका नीचे की साइड ये यूजर डेटा के सामने वाला डेटा भी आपका जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है। अब देखिए आपको जो है ना अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हमें पता नहीं लगता है, तो मोबाइल फोन का सिस्टम जो है वो अपडेटेड ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फोन में एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती है। तो मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेटेड है या नहीं आपको कैसे चेक करना है, देखिए इसके लिए आपको मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपका फोन जो अपडेट हो जाएगा और आपके फोन में ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपके मोबाइल फोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को आपको अपडेट कर लेना है। कैसे करेंगे, देखिए आपको जो है ना कोई भी सॉरी आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर के अंदर सबसे ऊपर अपनी प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना है तो एक पेज ओपन होगा, इसमें आपको मैनेज ऐप पे सिलेक्ट करना है, मैनेज ऐप, ठीक है। इसके अंदर आपको ये अपडेट अवेलेबल के नीचे ये सी डिटेल है, सी डिटेल पे टैप करना है तो आपके यहाँ पर ना वो सभी ऐप्स आपको दिखाई देंगे जो आपके अपडेट में पेंडिंग है। तो इन सभी ऐप्स को आपको अपडेट कर लेना है, जिससे आपके ऑटो टच की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना है क्या है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट कर देना है। देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट तभी करना है जब आपको मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तभी आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन करने की अपने फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आपको फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको है ना सबसे नीचे सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर देना है। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो ये सारे फ़ोन तो ये सारे प्रोसेस को आप फॉलो कीजिए तो आपके फ़ोन में जो ऑटो ऑटो टच की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है कि आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, आपके घर के एरिया के आसपास जो भी सर्विस सेंटर है आपके फ़ोन का, वहाँ पर आपको चले जाना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है। आ, आ, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस बताए हैं मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।